हेलो दोस्तों, multi agriculture चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको परवल की खेती के बारे में बताने वाला हूँ, जो बहुत ही कॉस्टली खेती है और बहुत ही मार्केट में इसका वैल्यू है। देसी परवल है दोस्तों, जैसा कि इसका ज़्यादा दवा ववा का उपयोग नहीं करना पड़ता है दोस्तों, बट क्या है, टेक्निकल तरीके से अगर आप कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छा आपको इनकम देगा। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, ये पोल गड़ा हुआ है और रस्सी बाँध के इसको एक तरह से झमड़ा बनाया गया है, एक लेयर दिया गया है ऊपर से। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों, इसको नीचे नहीं, नीचे मतलब ज़मीन पे इसको नहीं ले रहे हैं हम लोग, इसको ऊपर लेंगे। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, इस चीज़ पे हम लोग लेंगे और उसके बाद ये पूरी तरह से अपना ये कवर करेगा एरिया पूरा, उस हिसाब से फिर ये फल देगा। तो ज़मीन पे अगर रहता है दोस्तों तो उसमें पानी लग जाता है, दागी लग जाता है, कीड़े लग जाते हैं, मकोड़े लग जाते हैं दोस्तों। तो ऐसा कुछ नहीं है। अब क्या करना है आपको, आप जैसे देख रहे हैं कि ये एक डिस्टेंस इतने इतने दूरी दूरी पे ये लगाया गया है दोस्तों। ये दूरी दूरी पे इसलिए लगाया गया है जिससे कि ये अपना पूरा विकास कर सके, क्योंकि ये ज़्यादा फैलाव लेता है दोस्तों। एक पौधा है तो एक पौधा काफ़ी ज़्यादा विकास है, तो उस हिसाब से इसको लिया गया। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सारे खेतों में तो इस प्रकार से बना दिया गया। तो ये सर इसलिए बनाया, नीचे आप पालक, धनिया, अन्य चीज़ भी आप उपयोग कर सकते हैं गर्मी के सीज़न में, नीचे बो सकते हैं। इसकी वजह से झमड़े पे ऊपर बनाया गया है। इसका दोस्तों बता दें कि ये पौधा गर्मी के सीज़न में लगता है और ये जड़ इसका लगता है, ज़्यादा कुछ उसमें दवा ववा का उपयोग नहीं है, जड़ लगता है, इसका जड़ लगा दें आप। उसके बाद ये घासा देखिए, जैसा कि जड़ लगाया गया था काफ़ी दिन से, तो ये अब ये हरा भरा होके ऊपर चढ़ रहा है, मतलब ये फैलाव ले रहा है। अब फल देने के देखिए फूल भी लग रहा है, छोटा छोटा सफ़ेद कलर का आपको फूल दिख रहा होगा। तो ये पूरी तरह से विस्तार कर चुका है। तो आप अगर परवल की खेती करना चाहते हैं तो दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करें, किसान भाई हो तो बहुत ही अच्छा है। देसी परवल का आप मार्केट में किस कितना वैल्यू है आपको बिल्कुल पता है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी दे, देंगे। और हाँ, अगर हमारे चैनल में आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए मेरा चैनल, और मैं आपको अच्छी से अच्छी वीडियो आपको देता रहूँगा। Please like and subscribe my channel.